हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल study allrounder पर स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपके लिए ftii recruitment 2023 के बारे में सूचना लेके आया हूँ, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान भर्ती 2023 के बारे में। एफ टी आई आई की फुल फॉर्म क्या होती है? Film and television institute of India कि भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान ने एक भर्ती निकाली है, जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको आवेदन की बात करूँ तो इसका आवेदन है जो आवेदन तिथि है जो 29 अप्रैल से 29 मई 2023 तक रहने वाले हैं। 29 अप्रैल से 29 मई 2023 तक एक महीने के अंदर इसका आवेदन होने वाला है। और मैं बात करूं आपके इसके फॉर्म फीस की, तो फॉर्म फीस की मैं बात करूं तो इसके अंदर आपके जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए इसका आवेदन है जो हज़ार रुपये रहने वाला है। और मैं बात करूं आपके S C, S T, P W D, E W S, sorry female और ई एस एम, इसके लिए आवेदन है जो निःशुल्क है, आप फ्री में आवेदन कर सकते हो। S C, S T, P W D, female और ई एस एम के लिए आवेदन निःशुल्क रखा गया है। अब मैं इसके बात करूं आपके एज लिमिट की, एज लिमिट की बात करूं तो एज लिमिट आपके इसके अंदर 18 वर्ष से 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष तक रखी गई है। मिनिमम एज है जो आपकी 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम 40 वर्ष। और योग्यता इसके लिए योग्यता 10वीं पास, 12वीं पास और ग्रेजुएट, बीटेक और डिप्लोमा।
मतलब कोई भी बंदा आवेदन कर सकता है, जिसने दसवीं पास कर रखी है वो भी आवेदन कर सकता है, जिसने बारहवीं पास कर रखी है वो भी आवेदन कर सकता है, और जो ग्रेजुएट है वो भी आवेदन कर सकता है। इस प्रकार कोई भी इसके अंदर आवेदन कर सकता है। अब मैं बात करूँ इसके पोस्टों की, पदों की संख्या, पदों की संख्या की बात करूँ तो इसके अंदर आपके चौरासी पद रखे गए हैं। पदों की संख्या तो चौरासी पद रखी गई है। और जो इसकी चयन प्रक्रिया है, मैं बात करूँ आपके चयन प्रक्रिया की, तो चयन प्रक्रिया आपके अंदर कुछ इस प्रकार से है कि पहले इसका रिटन एग्जाम होगा, फिर इसके अंदर स्किल टेस्ट होगा, तीसरा इसके अंदर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और चौथा इसके अंदर मेडिकल एग्जामिनेशन। ये आपका प्रोसेस रहने वाला है।